Hello students, welcome to my YouTube channel Sahaj classes. आज हम इलेवेंथ क्लास की जो ट्वेल्थ यूनिट देख रहे थे उसका नेक्स्ट पार्ट देखेंगे, ठीक है। आज हम क्या देखेंगे कि जो भी अपने ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनको हम कैसे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए ना इसकी तीन होती है मेनली टाइप्स। एक तो होती है complete रिप्रेजेंटेशन, एक होती है condensed, एक होती है bond line, ठीक है। सिंपल वे में देखें तो complete, complete से हमें क्या समझ आता है, मतलब फुल complete. तो जिसको हम जो कम्प्लीटली ओपन करके लिखी गई हो उसको तो हम क्या बोलेंगे, complete. कंडेंस मतलब जिसमें क्या होगा कि कम्प्लीटली ओपन का मतलब क्या होगा कि जितने भी बॉन्ड्स होंगे वो क्या होंगे, दिखाए गए होंगे, ऑल बॉन्ड्स आर शोन, चाहे वो सी सी का बॉन्ड हो या वो सी एच का बॉन्ड हो, कम्प्लीटली शोन होंगे। जैसे मैंने ये लिख दिया, ये मीथेन लिख दिया, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, ये ऐसे, ये, ये, इस, ये इसको इसका complete स्ट्रक्चर बोलेंगे। जैसे ये ऐसे इथेन लिख दें तो इसको इसका क्या बोलेंगे, complete स्ट्रक्चर। कि इनके बीच में कितने भी बॉन्ड वो हमें क्या है, हमने दिखाए हैं। सेकंड कौन सा आ गया, condensed. कंडेंस में क्या होगा कि कुछ बॉन्ड्स तो दिखाए गए हों, कुछ ना दिखाए गए हों। जैसे some bonds are shown, some are not shown. Example इसका कैसे ले सकते हैं हम, जैसे यही है, इसके ले लिया हमने इथेन ले लिया सी टू एच सिक्स, तो इसको हम कैसे बोल सकते हैं कि ये इसको हम ऐसे लिख दें, ऐसे कि हमने ये सी सी वाला बॉन्ड तो दिखा दिया लेकिन एच वाले बॉन्ड हमने शो नहीं किए, तो इसको तो हम क्या बोलते हैं, condensed. उसके बाद bond line में क्या आ गया कि सिंपल बॉन्ड्स दिखाए जाएँ, only bonds are shown, none of the atoms are shown. Atom दिखाए भी जाएँगे तो कौन से दिखाए जाएँगे, जैसे ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, मतलब जो अलग से एटम आते हैं ना वो दिखाए जाएँ। सिंपल कार्बन हो, हाइड्रोजन हो, उसको हम शो नहीं करेंगे, उसको क्या बोलेंगे, bond line. ऐसे ही एग्जांपल इसको देख सकते हैं हम, जैसे ये है C S three C S three, तो इसको हम सिंपल कैसे लिखेंगे, ऐसे, मतलब ये ऑटोमेटिक कंसिडरेशन में होगा कि जो ये होगा ना अपना, कि जो ये एच होंगे वो कि कार्बन अपनी वैलेंसी complete करेगा। जहाँ पे भी ये ये बॉन्ड की एंडिंग होगी वहाँ पे भी कार्बन होगा, जहाँ पे स्टार्टिंग होगी वहाँ पे भी कार्बन होगा। इसके साथ ही जो ये लाइन होगी वो कैसे होगी, जिग जैग पाथ में होगी। ये तो सिंपल हमने टू कार्बन के लिया था, मान लिया हम इससे ज़्यादा कार्बन के लिए ले लें, ये तो हमने किसके लिए लिया था, simple C two H six के लिए लिया था, ठीक है। ऐसे ही मैं ये ले लूँ सी फोर एच टेन तो इसमें कितनी कार्बन आ गई? फोर तो यहाँ से स्टार्ट हो गई, यहाँ से यहाँ से, ठीक है? यहाँ से कित one two three four four carbon हो गई, ठीक है? ये हमने अपने ध्यान में देख के चलना है कि जो इसकी वैलेंसी है वो हमें खुद से complete करनी है सी फोर एच टेन ठीक है, कैसे? हमें ये नोन होगा कि यहाँ पे एक कार्बन है तो उसके फोर बॉन्ड होंगे तो यहाँ पे दो एच आई होंगे, ठीक है? ऐसे यहाँ पे एक कार्बन है तो उसके चार बॉन्ड होने चाहिए, एक तो यहाँ से मिल गया हमें, लेकिन तीन होने चाहिए। ऐसे यहाँ पे भी दो एच होने चाहिए, ऐसे यहाँ पे भी तीन एच होने चाहिए, तो यहाँ से तीन तीन छः दो आठ दो दस, ये बात तो ठीक है, लेकिन ये हमें अपने मन में नोन होना चाहिए, ऐसे लिख के नहीं दिखाना। बॉन्ड लाइन के केस में क्या होगा क्या होगा कि जैसे हमें भी कंपाउंड दिया होगा वो सिंपल हम उसको ऐसे लिख देंगे, ये हमें ऑटोमेटिक पता होगा कि जितने भी कार्बन हैं उनकी वैलेंसी क्या होगी, वो complete होगी, ठीक है। तो समझ आ गया, कंप्लीटली में ऑल बॉन्ड्स दिखाए जाएँगे, चाहे वो कार्बन का बॉन्ड हो या हाइड्रोजन का बॉन्ड हो, कौन से भी आइटम का बॉन्ड हो। कंडेंस बॉन्ड में कुछ बॉन्ड दिखाए जाएँगे, कुछ बॉन्ड नहीं दिखाए जाएँगे। बॉन्ड लाइन में कि ओनली बॉन्ड की जो लाइन होगी ना वो वो दिखाई जाएगी, एटम्स नहीं दिखाए जाएँगे, ना तो कार्बन के एटम दिखाए जाएँगे ना हाइड्रोजन के एटम दिखाए जाएँगे। एटम दिखाए जाएँगे तो कौन से एटम दिखाए जाएँगे, जो अलग से एटम हम लेंगे, ठीक है। ऐसे हम इसकी डेफिनेशन भी देख सकते हैं, ठीक है। होप आपको समझ आ गया होगा। A formula in which all the bonds are shown properly by dash, एक ऐसा फॉर्मूला जिसमें जितने भी बॉन्ड्स होंगे वो हमें दिखाई जाए, ठीक है। सिंगल बॉन्ड के लिए सिंगल लाइन, डबल बॉन्ड के लिए डबल लाइन, ट्रिपल बॉन्ड के लिए ट्रिपल लाइन, ठीक है। कि लोन पेयर को हम दिखाएँ या ना दिखाएँ उससे कोई खास इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। ऐसे देख सकते हैं हम, जैसे हमने खोल के दिखाया है। ऐसे ही कंडेंस कंडेंस में क्या हो जाएगा, a formula in which organic molecules are written in a line of text, मतलब ऐसे सिंपल लिखे जाएँ, कुछ बॉन्ड इसमें दिखाए जाएँगे कुछ नहीं दिखाए जाएँगे, एक सिंगल लाइन में लिखे जाएँगे, ठीक है। जैसे मैंने दिखा दिया इथीन का कि ये जो एच के बॉन्ड सी एच के बॉन्ड है ये नहीं दिखाए हमने, सी सी के बॉन्ड दिखा दिए। ऐसे इथाइन में सी सी के बॉन्ड तो हमने दिखाए हैं लेकिन सी एच के बॉन्ड नहीं दिखाए, मतलब कुछ बॉन्ड दिखाए जाएँगे कुछ नहीं दिखाए जाएँगे, एक सिंगल लाइन में लिखे जाएँगे, उसको हम क्या बोलेंगे, condensed स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। अब क्या हो गया, बॉन्ड लाइन। बॉन्ड लाइन में हमने क्या देखा था कि लाइंस यूज होंगी, carbon hydrogen atoms are not shown, जो लाइंस होंगी वो क्या होंगी, जिग जैग फैशन में होंगी। उसके बाद क्या होगा, ऑक्सीजन सल्फर जो स्पेशली एटम्स होते हैं उनको हम दिखाएँगे। जैसे ये है, ये था हमने एक तो हम इसको ऐसे लिखे टू ब्रोमो ब्यूटेन कि टू की पोजीशन पे तो ब्रोमीन आएगा, अब ब्यूटेन मतलब चार कार्बन आएँगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। उसके बाद इसकी वैलेंसी complete है, ये तो हमने देख लिया। अब हम इसको ऐसे नहीं दिखाएँगे, ऐसे दिखा दिया तो ये हमने क्या दिखा दिया कि मतलब एक सिंपल लाइन में लिखा हमने, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये हमने कौन सी फॉर्म होगी, condensed फॉर्म हो गई, ठीक है। लेकिन हमें ये कैसे दिखाना है कि बस जो स्पेशली एटम होंगे वो वो दिखानी है, ऐसे जैसे यहाँ पे ये ऑटोमेटिक ही नोन है कि यहाँ पे भी कार्बन है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, और जो इसकी वैलेंसी होगी वो हाइड्रोजन के साथ मिलके complete हो चुकी होगी। ऐसे यहाँ पे भी देख सकते हैं C S two C S two C S two, इसको हम क्या बोलेंगे, कंडेंस बोलेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो सी सी के बॉन्ड तो दिखाए हुए हैं, एच के बॉन्ड नहीं दिखाए हुए, लेकिन इसको जब हम इस फॉर्म में लिख दें कि ना तो एटम्स ही नहीं दिखाई गई, बस बॉन्ड लाइन दिखाई गई है, ये ऑटोमेटिक ही नोन है कि यहाँ पे भी दो एच होंगे, यहाँ पे भी दो एच होंगे, यहाँ पे भी दो, क्योंकि कार्बन है उसकी वैलेंसी complete होगी।
ऐसे यहाँ पे भी देख सकते हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आज के लिए इतना काफ़ी है। कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.